गुड मॉर्निंग, जय हिंद, नमस्कार, welcome you all to mission competition. I hope आप सभी स्वस्थ होंगे, तंदुरुस्त होंगे और अपनी तैयारियों में लगे होंगे। सो, हम लोग आज आपके सामने लेके आए हैं प्रैक्टिस सेट नंबर चार। इससे पहले हमने तीन प्रैक्टिस सेट करवा दिया है और सारे के सारे प्रैक्टिस सेट जो हैं Playlist बना दिया गया है। डिस्क्रिप्शन में Playlist का आपको लिंक दिख जाएगा, वहाँ जाइए, आप जाके क्लिक कीजिएगा, आपको Playlist दिख जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्टली सारे प्रैक्टिस सेट देख सकते हैं। अच्छा, एक महानुभाव का कमेंट आ रहा था कि आपके चैनल पे कुछ भी जो है एक व्यवस्थित तरीके से नहीं है, तो भाई साहब हमने Playlist ऑलरेडी बना रखी है, शायद आपको Playlist देखने नहीं आता है या मुझे नहीं पता आपके साथ क्या दिक्कत है। Playlist ऑलरेडी बनी हुई है, अब जाके देखिए BPSC बिहार शिक्षक ऐसे करके जो है Playlist बनी होगी, उस पर क्लिक करिए, सारे के सारे उसमें जो है वीडियोस हमारे वहाँ पे अवेलेबल हैं। पीडीएफ के लिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होगा, वीडियो के कुछ टाइम बाद पीडीएफ वहाँ पे डाल दिया जाता है, ठीक है। तो जिनको कोई दिक्कत हो कमेंट करके अपने तकलीफ़ शिकायतें कमेंट में बताइए, उसका निदान करने की कोशिश की जाएगी और पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। चलिए, तो आज अपन देखेंगे सेट नंबर चार और I hope इससे पहले आपने बाकी के सेट देखे होंगे, अगर नहीं देखे हैं जाके डेफिनेटली देख लीजिए, काफ़ी आपको काम आएगा। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं हम लोग और यहाँ से हमारा स्टार्ट हो जाता है। इसको मैंने कर लिया आपके लिए बेहतरीन तरीके से जूम। पहला सवाल है हमारा, देखिए भाई, ये यूपीपीसीएस में सवाल पूछा था, यूपीपीसीएस में ये वाला सवाल पूछा था, चौदह मई को भी हुआ है। हेलेना टैंक रोधी मिसाइल का किस देश ने विकसित किया है? हेलेना टैंक रोधी मिसाइल, देखिए इसको डेवलप किया है अपना भारत, ठीक है, डीआरडीओ ने आ, इसको मिलके हेलेना टैंक रोधी मिसाइल जो है इसको डेवलप किया है, ठीक है। और याद रखिएगा पिनाका अगर बात किया जाए भारत का पहला स्वदेशी रॉकेट तो पिनाका हो जाएगा, ठीक है। टू देखिए, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? नीति आयोग के नए सीईओ तो ये बने हैं देखिए बी वी आर सुब्रमण्यम, ये हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। नीति आयोग की स्थापना 2015 में हुई थी, ध्यान रखिएगा, योजना आयोग की जगह पे, ये याद रखिएगा। नंबर तीन देखते हैं, तर, तरकश फाइव युद्ध अभ्यास 2023 किन दो देशों के बीच में आयोजित किया गया है? तो तरकश फोर युद्ध अभ्यास जो है, तरकश फोर युद्ध अभ्यास इसको आयोजित करा गया है भारत और अमेरिका के मध्य में, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। ये सिक्स्थ जो है एडिशन था, छठा संस्करण था। नंबर चार देखिए, फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट की शुरुआत किस राज्य द्वारा शुरू किया गया है? तो फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट जो है ये आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा स्टार्ट किया गया है, ठीक है। इसमें ग्रामीण आबादी में लोगों के स्वास्थ्य की देखभाल के लिए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में से एक डॉक्टर को प्रत्येक वार्ड में जाके देखभाल करना, तो यही है फैमिली डॉक्टर शुरुआत प्रोजेक्ट, ठीक है। नंबर पाँच देखिए, इसरो ने अपना पहला निजी रॉकेट किस नाम से लॉन्च किया है? है ना, पहला निजी रॉकेट तो इन्होंने इसरो ने लॉन्च किया है विक्रम फाइव नाम से, राइट, हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अब इसरो की स्थापना की बात कर ले, देखिए 1969 में ध्यान रखिएगा इसरो की स्थापना हुई थी, है ना। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है भैया कहाँ? बेंगलोर में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। छठा नंबर देखिएगा क्या बोल रहा है, भारत के अस्सीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? अस्सीवें ग्रैंड मास्टर अगर हम बात कर ले भारत के, ये बने हैं देखिए Vignesh N R, D correct होगा।
नंबर सात देखिए, अर्जुन पुरस्कार 2022 हेतु कुल कितने खिलाड़ी का चयन किया गया है? तो अर्जुन पुरस्कार 2022 के लिए ओवरऑल देखिए 25 प्लेयर्स को नामित किया गया है, ठीक है। और अर्जुन खिला अर्जुन पुरस्कार के तहत हर एक खिलाड़ी को 15 लाख का अवार्ड मनी भी मिलता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। और ध्यानचंद पुरस्कार के लिए अगर हम बात करें, ध्यानचंद के लिए कितना मिलता है, तो 25 लाख मिलता है। आठ नंबर देखिएगा, पद्म भूषण 2023 से सम्मानित श्री कमलेश डी पटेल का संबंध किस क्षेत्र से है? तो श्री कमलेश डी पटेल का संबंध की बात कर ले तो ये देखिए अध्यात्मवाद से इनका संबंध है, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नंबर नौ देखिए, पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 का शुभंकर कौन है? तो इसका शुभंकर की बात कर लें, ये है देखिए आशा, राइट, हमारा ए एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। नंबर दस देखते हैं, पुस्तक तुम पहले क्यों नहीं आए के लेखक कौन हैं? तो पुस्तक तुम पहले क्यों नहीं आए कि अगर लेखक की बात कर ले तो ये है देखिए कैलाश सत्यार्थी, बी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। नंबर ग्यारह देखिएगा, क्या बोला जा रहा है, नए संसद भवन का डिज़ाइन किस कंपनी ने तैयार किया है? तो नया कंपनी नया संसद भवन का जो डिज़ाइन है इसको रेडी किया है एच सी पी प्रोजेक्ट्स ने, बी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और इसका निर्माण किसके द्वारा किया जा रहा किया जा रहा है? तो टाटा प्रोजेक्ट्स के द्वारा इसका निर्माण किया जा रहा है। बारह नंबर देखते हैं हम लोग, देखिएगा बारहवां नंबर क्या बोल रहा है, सभी गांवों में ऑप्टिकल फाइबर बिछाने का लक्ष्य कब तक रखा गया है, कब तक इसको कंप्लीट कर लिया जाएगा? तो सभी गांवों में ऑप्टिकल फाइबर बिछाने का जो लक्ष्य है ये साल 2025 तक कंप्लीट करने का लक्ष्य रखा गया है, सी करेक्ट होगा। तेरह नंबर देखिए, सियोल शांति पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो सियोल शांति पुरस्कार जो है इससे टिम बर्नर्स ली को सम्मानित किया गया है, बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ओके। फोर्टीन देखिएगा, एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन का निर्माण एशिया का, तो ये जो है ध्यान रखिएगा श्रीनगर में इसका निर्माण हो रहा है, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन यहीं बन रहा है। इसका निर्माण पर्यटकों को आकर्षित करने के उद्देश्य से किया जा रहा है ना। फिफ्टीन देखिएगा, जुआरी ब्रिज जो हाल ही के दिनों में चर्चा में रहा है, इसका संबंध किससे है? तो जुआरी ब्रिज जो भी रिसेंटली ही काफ़ी चर्चा में रहा था, इसका संबंध है किससे? तो देखिए गोवा से इसका संबंध है, राइट, ए एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा हमारा। सिक्सटीन देखिएगा क्या बोल रहा है, किस आईआईटी ने Wharton Q five Reimagine education award जीता है? तो ये अवार्ड किसने जीता है? देखिए आईआईटी मद्रास ने जीता है, ठीक है, हमारा सी यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। नंबर सत्रह देखिएगा, रक्षा मंत्रालय ने किसके साथ डोर्नियर विमान खरीदने हेतु समझौता किया है? डोर्नियर विमान खरीदने के लिए तो रक्षा विभाग ने यह समझौता किसके साथ किया है? एच ए एल के साथ किया है, हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड के साथ। ए करेक्ट होगा, राइट। चलिए अगला सवाल देखिएगा नंबर अठारह, हॉर्नबिल महोत्सव 2022 का आयोजन नागालैंड में किया गया, ठीक है, इसका उद्घाटनकर्ता कौन था? हॉर्नबिल महोत्सव की बात हो रही है।
देखिएगा इसके उद्घाटनकर्ता की अगर हम लोग बात कर लें तो इसको उद्घाटन उद्घाटनकर्ता थे जगदीप धनखड़ जी। बी हमारे करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है, क्लियर। राष्ट्रपति जगदीप धनखड़ इसके उद्घाटनकर्ता थे। चलिए 19 देखते हैं क्या बोला जा रहा है। जनवरी 2023 में भारतीय वायुसेना का कौन सा लड़ाकू विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया? तो ये लड़ाकू विमान था, देखिएगा अगर हम बात कर लें, सुखोई 30 और मिराज 2000, ये दोनों ही काफ़ी पुराने भारत के अब ये विमान हो गए हैं और इन काफ़ी ज़्यादा इनसे हादसा भी होता रहता है। तो बेसिकली ये दोनों ही हुए थे, ठीक है, डी हो जाएगा। 20 देखिएगा क्या बोला जा रहा है, मलेशियाई ओपन 2023 बैडमिंटन का खिताब पुरुष एकल में किसने जीता है? तो इसमें किसने जीता है? तो ये जीता है देखिए विक्टर एक्सेलेशन ने। सी हमारा यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 21 नंबर देखिएगा क्या बोला जा रहा है, महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 का खिताब ऑस्ट्रेलिया ने किसे हराकर जीता है? तो महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 का खिताब ऑस्ट्रेलिया जो है, ध्यान रखिएगा, साउथ अफ्रीका को हरा के जीता है, राइट। तो बी हमारा यहाँ पे एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। अब आते हैं नंबर 22 की ओर। मिस अर्थ 2022 का खिताब किसने जीता है? ठीक है, किसने जीता है, राइट। चलिए देखिए अगर हम इसकी बात कर लें किसने जीता है, तो ये जीता है मिनसू चोई ने, राइट। ध्यान रखिएगा मिनसू चोई, इनका संबंध साउथ कोरिया से है, ठीक है, साउथ कोरिया से इनका संबंध है। 23, हाल ही में H three N two virus चर्चा में रहा था, इसका संबंध H two H three N N two virus का संबंध किससे है? इसका संबंध देखिएगा इन्फ्लुएंजा से है, राइट। ये हमारा यहाँ पे बिल्कुल ही सटीक हो। नंबर 24 हम लोग देखते हैं, ऑस्कर 2023 हेतु भारत की ओर से कितने फिल्मों को शामिल किया गया है? तो ऑस्कर 2023 के लिए देखिएगा भारत से टोटल 3 मूवीज़ को इसमें शामिल किया गया है, है ना, ध्यान रखिएगा। द एलिफेंट्स विस्पर्स को बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड इसमें मिला है, क्लियर। चलिए नंबर 25 देखिएगा, हाल ही के दिनों में माउंट मेरापी ज्वालामुखी विस्फोट चर्चा में रहा, इसका संबंध किस देश से है? तो इसके संबंध की बात करें तो इसका संबंध है किससे? इंडोनेशिया से है, बी करेक्ट हो जाएगा। 26 देखिएगा, बाब अल मांडेब जल संधि किसे जोड़ती है? बाब अल मांडेब ये जो जल संधि है देखिएगा ये इंडियन ओशन को रेड सी से जोड़ती है, राइट। तो हमारा बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, बाब अल मांडेब ये इसको जोड़ती है, क्लियर। चलिए चलिए 27 देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की नवीनतम पर्वत श्रेणी है? एकदम न्यूएस्ट की बात हो रही है, तो ये देखिए हिमाद्री श्रेणी हो जाएगा, है ना। और सबसे नया पर्वत श्रेणी की बात कर लें अगर हम लोग पर्वत, तो वो हो जाएगा हमारा, अगर हिमालय होता तो हिमालय रहता, और हिमालय में ही अपना हिमाद्री है, ठीक है। भारत की सबसे नवीनतम पर्वत श्रेणी हिमाद्री हो जाएगा, ये महान हिमालय का हिस्सा है, है ना। और इस श्रेणी का जो निर्माण है, इसका बेसिकली जो फॉर्मेशन हुआ है टर्सरी युग में हुआ है, ये ध्यान रखिएगा।
यह एक फोल्डेड माउंटेन का एग्जाम्पल्स है, जैसे कि पूरा हिमालय ही अपना फोल्डेड माउंटेन या कि नवीन यानी कि नवीन मोड़दार पर्वत का उदाहरण है पूरा अपना हिमालय ही, तो वही हिस्सा तो ये भी है ना, तो ये भी नवीन मोड़दार पर्वत यानी कि फोल्डेड माउंटेन का एग्जाम्पल है। 28 देखिएगा, मोर एवं पूर्णा किसकी सहायक नदी है? मोर एवं पूर्णा अगर इसकी हम बात कर ले, देखिए ये ताप्ती की सहायक नदियां हैं, राइट, सी एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 29 देखिए, निम्नलिखित में से कौन कोर इंडस्ट्रीज़ का उदाहरण है? कोर इंडस्ट्रीज़ की बात हो रही है, कौन सा बेस्ट एग्जाम्पल है? तो देखिए कोयला भी है, विद्युत भी है, पेट्रोलियम भी है, ऑल ऑफ these हो जाएगा हमारे सभी, ठीक है, डी एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। नंबर 30 देखते हैं, बोडो जनजाति निवास कहाँ करती है? तो बोडो जनजाति की बात करें निवास स्थल की, है ना, ध्यान रखिएगा बोडो जनजाति आपको गारो पहाड़ी में निवास करती मिलेगी, ठीक है ना, गारो पहाड़ी में। अब ये मुख्य रूप से जो बोडो जनजाति अगर हम बात करें, ये पूर्वी भाग में सबसे ज़्यादा पाई जाती है अपने नॉर्थ ईस्ट की तरफ, उसमें असम, मेघालय, मिजोरम, ये तीनों स्टेट है जहाँ पे ये ज़्यादातर पाई जाती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। थर्टी वन, निम्नलिखित में से कौन भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है? भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है कुंचिकल जलप्रपात, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। इसका हाइट 455 मीटर है, ध्यान रखिएगा आप लोग। आगे बढ़ते हैं, भारत में किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी से हुआ है? तो ज्वालामुखी से जो उद्गम हुआ है वो है देखिए बैरन द्वीप का। सी हमारा यहाँ पे एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। ये जो द्वीप है बंगाली खाड़ी में है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और ये भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी इसी में है, बैरन द्वीप में। चलिए, किस भारतीय राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं लगती है? तो बांग्लादेश से अगर हम बात कर लें, देखिएगा मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय की लगती है, मणिपुर की नहीं लगती है। सी एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। बांग्लादेश के साथ 5 स्टेट्स की सीमा लगती है, असम, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा, वेस्ट बंगाल, ठीक है। सबसे लंबा सीमा जो है वेस्ट बंगाल के साथ लगता है बांग्लादेश का। 34 देखिए, निम्न में से कौन सी एक संवैधानिक संस्था नहीं है? संवैधानिक संस्था की बात कर ले, देखिए ह्यूमन राइट्स कमीशन जो है यानी मानवाधिकार आयोग, ये नहीं है, क्लियर, ये ध्यान रखिएगा। इसका गठन जो है मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा किया गया है। थर्टी फाइव देखते हैं, चलिए थर्टी फाइव देखिएगा एक बारी क्या बोला जा रहा है। थर्टी फाइव में निम्न में से कौन वित्त आयोग द्वारा की गई प्रत्येक सिफारिश को संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखवाता है, ठीक है, या रखवाएगा, तो ये काम है देखिए भारत के राष्ट्रपति का, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, हाँ जी। चलिए, तो वित्त आयोग द्वारा की गई प्रत्येक सिफारिश को संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष भारत के राष्ट्रपति साहब रखवाते हैं। आर्टिकल 280 के तहत प्रत्येक पाँच वर्ष के बाद वित्त आयोग का गठन होता है, है ना। और आर्टिकल दो सौ इक्यासी के तहत राष्ट्रपति वित्त आयोग द्वारा की गई प्रत्येक सिफारिश को संसद के सामने पटल पर रखवाते हैं। थर्टी सिक्स, राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा को स्वीकृति हेतु संसद के समक्ष रखा जाना आवश्यक है विद इन, ध्यान रखिएगा, वन वन मंथ, ठीक है ना, एक महीने के अंदर में। सैंतीस देखिए, राज्य सरकार को कृषि आय कर कौन निर्यात करता है? तो राज्य सरकारों को कृषि आय कर जो है, अगर इसकी हम बात कर ले, ये देखिए भारत का संविधान जो है ना ये नियत करता है, सी करेक्ट हो जाएगा। थर्टी एट देखिएगा क्या बोला जा रहा है, भारत के संविधान में किस अनुच्छेद में करों को केंद्र द्वारा लगाया एवं एकत्रित किया जाता है तथा केंद्र और राज्यों के मध्य वितरित भी किया जाता है? तो ये किया जाता है देखिए आर्टिकल 270 के द्वारा, राइट, डी हमारा यहाँ पे सही हो जाता है। थर्टी नाइन देखिएगा, केंद्र और राज्य संबंधों से संबंधित सरकारिया आयोग ने अपना प्रतिवेदन किस वर्ष प्रस्तुत करा था? तो उन्होंने अपना प्रतिवेदन जो है देखिए साल 1988 में प्रस्तुत किया था। डी एब्सोल्यूट हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, नंबर 40 क्या बोला जा रहा है, निम्न में से कौन सी एक याचिका अधीनस्थ न्यायालयों की कार्य पद्धति का परीक्षण करती है? तो अधीनस्थ न्यायालय कार्य पद्धति का परीक्षण देखिए उत्प्रेषण एवं प्रतिषेध ये दोनों ही करती है। सी हमारा सही हो जाता है। इकतालीस देखते हैं, कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है। कार्यकारी जो न्यायाधीश होते हैं इनकी अगर हम बात कर लें नियुक्ति, ध्यान रखिएगा ये उच्च न्यायालय में होता है, ठीक है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट में होता है, ठीक है, हमारा बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। हाई कोर्ट माफ़ कीजिएगा, 224 के तहत, आर्टिकल 224 के तहत जो है उच्च न्यायालय में बाहरी यानी एडिशनल और कार्यकारी यानी एक्टिंग न्यायाधीश का प्रावधान होता है। और आर्टिकल 224 एक के तहत यदि किसी उच्च न्यायालय में कार्य में किसी अस्थायी कार्य की वृद्धि के कारण उसके कार्य के बकाया होने के कारण राष्ट्रपति या राष्ट्रपति को अगर ऐसा लगेगा कि ज़रूरत है तो फिर वो उच्च न्याय उस न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या को बढ़ा देना चाहिए, तो राष्ट्रपति ऐसा कर सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बयालीस देखते हैं, ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत कौन सा है? नवीकरणीय से मतलब है रिन्यूएबल एनर्जी, ऊर्जा का, है ना, तो ये अपना स्रोत नहीं है, माफ़ करिएगा यहाँ नहीं वर्ड है, तो कोयला। रिन्यूएबल मतलब उसको दोबारा से हम रिन्यू करके यूज़ कर सकते हैं, तो कोयला एक बार जल गया तो, तो रिन्यू होकर यूज़ होगा नहीं, तो डी हमारा हो जाएगा, बाकी सारे हैं। तैंतालीस अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? देखिए अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस हर साल अगर हम बात कर ले ये इक्कीस जून को मनाया जाता है। प्रो कबड्डी लीग की शुरुआत कब हुई थी? ठीक है, प्रो कबड्डी लीग की शुरुआत जो है देखिए साल 2014 में हुआ था, बी करेक्ट होगा। पैंतालीस देखिएगा क्या बोल रहा है, निम्नलिखित वायु निम्नलिखित में से वायुमंडल किसकी सघनता में वृद्धि से अधिकतम ग्लोबल वार्मिंग हो सकती है? तो अधिकतम ग्लोबल वार्मिंग की बात कर ले देखिए कार्बन डाइऑक्साइड से होता है, सी करेक्ट होगा, ठीक है। फोर्टी सिक्स देखिएगा, क्ले कोर्ट तथा हार्ड कोर्ट शब्द किस खेल से संबंधित है? आप सबने इस बारे में सुना होगा और इसका संबंध है लॉन टेनिस से, ठीक है, लॉन टेनिस से, टेबल टेनिस नहीं, लॉन टेनिस, ठीक है। चलिए फोर्टी सेवन, भारत में शेयर बाजारों के लिए मुख्य नियंत्रक का कार्य कौन करता है? इसको रेगुलेट कौन करता है शेयर बाजारों को भारत में? तो रेगुलेटरी का काम है किसका? तो देखिए सेबी का काम है इनका, ठीक है, डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है ना। Security exchange board of India इसका फुल फॉर्म होता है। फोर्टी एट देखते हैं हम लोग, चलिए देखिएगा फोर्टी एट में क्या बोला जा रहा है, सी बी एफ सी का पूर्ण रूप क्या है? तो सी बी एफ सी का पूर्ण रूप होता है देखिए केंद्रीय फिल्म प्रमाण बोर्ड, है ना, ए एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी नाइन देखिएगा, निम्नलिखित में से किसे ग्रामीण गरीबी उन्मूलन के लिए पूरा मॉडल अपनाने की वकालत की थी? तो ये पूरा मॉडल अपनाने की वकालत जो है अगर हम बात कर ले किसने करी थी, तो देखिएगा भैया ये doctor A P J Abdul Kalam ji के द्वारा करी गई थी। ए हमारा यहाँ ठीक हो जाएगा, है ना। पचास नंबर देखते हैं हम लोग, देखिए पचास में क्या बोल रहा है, देश तथा उसके राजधानी के संबंध में कौन सा विकल्प गलत है? तो देश और राजधानी के संबंध में जो गलत विकल्प की बात कर लें, देखो गैबोन, बंजुल ये गड़बड़ है, ठीक है, ये गड़बड़ है। गैबोन लिब्रवेली इसकी राजधानी है, बंजुल नहीं होगी, तो हमारा डी करेक्ट है। बाकी सारे करेक्ट हैं, Venezuela, Caracas, Romania, Bucharest, Barbados, Bridgetown, ये सारे करेक्टली मैच्ड हैं। फिफ्टी वन देखते हैं, भारत के किस राज्य में मोत्सु महोत्सव मनाया जाता है? देखिए मोत्सु महोत्सव जो है ना ये भारत में नागालैंड में मनाया जाता है, बी करेक्ट होगा। फिफ्टी टू देखिए, चोल साम्राज्य का सबसे ज़्यादा विस्तार किस शासक के समय हुआ था? तो चोल साम्राज्य का सबसे ज़्यादा विस्तार जो अगर हुआ है ना, सबसे ज़्यादा, ये देखिए राजेंद्र प्रथम के शासनकाल में हुआ है, ठीक है। तो हमारा क्या हो जाएगा, बी यहाँ पे बेशक करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए तिरपन देखिएगा, किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के पर्वतों की कट कटवा कर प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया? तो एलोरा की पर्वतों को कटवा कर प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण जो है देखिए कृष्ण प्रथम ने करवाया है, बी करेक्ट होगा। फिफ्टी फोर देखते हैं, निम्न में से कौन सा वैदिक साहित्य नहीं है? इनमें से वैदिक साहित्य की बात कर ले कौन सा नहीं है, ध्यान रखिएगा पुराण जो है इनमें वैदिक साहित्य ये नहीं होगा, ठीक है। तो सी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। वेद यानी कि संहिता, ब्राह्मण, अरण्यक तथा उपनिषद सभी वैदिक साहित्य साहित्य होते हैं, ठीक है। और इसे श्रुति साहित्य भी कहा जाता है क्योंकि पहले लिखने की कला को जानता नहीं था, सिर्फ सुन सुन के ही इसकी संग्रह किया जाता था। बाद में जब लेखन कला का विकास हुआ, लोग लिखना पढ़ना जाने, तो फिर आगे जाके इसका संकलन किया गया। फिफ्टी फाइव देखते हैं, महाविभास सूत्र की रचना किसने किया था? तो महाविभास सूत्र की रचना वसुमित्र के द्वारा किया गया था। ये हमारा यहाँ पे एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो बौद्ध धर्म के चौथे बौद्ध संगति कनिष्क के शासनकाल में कुंडलवन कश्मीर में हुआ था और वहीं पे वसुमित्र की अध्यक्षता में ये हुआ था, ठीक है। फिफ्टी सिक्स देखिएगा, गुजरात का अंतिम हिंदू शासक कौन था जो अलाउद्दीन खिलजी की सेनाओं का मुकाबला किया? तो वो अंतिम शासक था कौन? कर्ण द्वितीय, सी करेक्ट हो जाएगा।
57, दिल्ली सल्तनत के समय पेंशन विभाग को क्या कहा जाता था? तो दिल्ली सल्तनत के समय जो पेंशन विभाग था ना, उसको कहा जाता था दीवाने इस्तिहाक, ठीक है, दीवाने इस्तिहाक, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 58 देखिएगा, बहमनी साम्राज्य का संस्थापक कौन था? बहमनी साम्राज्य की बात कर लें तो इसका संस्थापक था देखिए अलाउद्दीन हसन शाह, डी हमारा यहाँ पे एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 1347 में, तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में हसन गंगू ने बहमनी राज की स्थापना की थी, ये ध्यान रखिएगा। चलिए उनसठ हम लोग देखते हैं। हाँ जी, उनसठ, निम्न में से कौन सा कालक्रम के अनुसार सही है? इनमें सही बताना है कालक्रम के अनुसार। देखिए रामानुजाचार्य, रामानंद, गुरु नानक, चैतन्य स्वामी, बी हमारा यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है। साठ देखिएगा क्या बोला जा रहा है, जहांगीर के समय प्रमुख चित्रकारों के विषय में कौन सा कथन सत्य है? तो प्रमुख चित्रकारों के विषय में सत्य कथन की बात कर लें तो देखिएगा मंसूर जानवरों और फूलों के चित्र बनाने में निपुण था, अबुल हसन एक छवि चित्रकार था और दूसरा गोवर्धन साधु संतों एवं फकीरों के चित्र बनाने में निपुण था। डी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। इकसठ देखिएगा, किस गवर्नर जनरल के समय में नरबलि प्रथा पर प्रतिबंध लगाया गया था? तो नरबलि प्रथा पे जो है बैन लगाया गया था किसके टाइम में? हार्डिंग के टाइम में, लॉर्ड हार्डिंग, ए करेक्ट हो जाएगा। 62 देखिएगा, मुस्लिम लीग का प्रथम वार्षिक अधिवेशन कब हुआ था? तो प्रथम वार्षिक अधिवेशन से इसके गठन की भी बात आप लोग जान जाइएगा। तो इसका प्रथम वार्षिक अधिवेशन हुआ था बी में, 1907 में। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुआ था, ध्यान रखिए। कहाँ पे हुआ था? ढाका में हुआ था, ठीक है, ढाका में इसकी स्थापना हुआ था, ठीक है, बांग्लादेश में जो है, है ना, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, तिरसठ नंबर देखिएगा, एक इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसके द्वारा लिखा गया था? इनकलाब जिंदाबाद का नारा जो है लिखा गया था हसरत मोहानी जी के द्वारा, सी करेक्ट होगा अपना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, 64, अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किया गया था। तो अखिल भारतीय किसान सभा गठन की बात कर लें, ये 1936 ईस्वी में किया गया था, ठीक है, क्लियर है ना, स्वामी सहजानंद सरस्वती के सरस्वती जी के द्वारा। पैंसठ देखिएगा क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित में से किस भारतीय नेता ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन किया था? तो खिलाफत आंदोलन के बात कर ले, इसके समर्थन कौन भारतीय नेता किए थे? तो ये किए थे मदन मोहन मालवीय, बी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सितंबर 1920 में कलकत्ता में हुआ था कांग्रेस का अधिवेशन, इसमें प्रमुख मुद्दा था जलियांवाला बाग हत्याकांड और खिलाफत आंदोलन। तो खिलाफत आंदोलन में मदन मोहन मालवीय सम्मिलित नहीं हुए थे और उन्होंने इस आंदोलन में कांग्रेस का भागीदार का विरोध किया था, ठीक है। तो समर्थन कौन नहीं किया था? तो मदन मोहन मालवीय। 66 देखिएगा, N M square K G square निम्नलिखित में से किसकी ऐसा इकाई है? तो ये ऐसा ही ऐसा ही इकाई है गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियतांक का, ए करेक्ट होगा।
सिक्सटी सेवन देखिए, निम्नलिखित से किस जोड़े की दिशा हमेशा एक समान होती है? तो हमेशा एक समान जोड़े की दिशा की बात कर ले किसकी होती है, तो ध्यान रखिए ये होता है बल त्वरण का, सी करेक्ट होगा, ठीक। सिक्सटी एट देखिए, निम्नलिखित में से कौन त्वरण के मान के गुरुत्वाकर्षण के कारण प्रभावित नहीं होता है? तो कौन प्रभावित नहीं होता है? ये देखिए द्रव्यमान जो है ये प्रभावित नहीं होता है, ये करेक्ट हो जाएगा। सिक्सटी नाइन देखते हैं हम लोग क्या बोला जा रहा है सिक्सटी नाइन में। देखिएगा, निम्न परिस्थितियों में किसमें कार्य नकारात्मक बल द्वारा किया जाता है? तो कार्य नकारात्मक बल के द्वारा जो होता है ये होता है जब कोई वस्तु बल की दिशा की विपरीत दिशा में स्थानांतरित होती है, यानी कि सी हमारा यहाँ सिक्सटी नाइन का सही हो जाएगा, राइट। आगे बढ़ते हैं हम लोग, हमारा अगला सवाल है सवाल नंबर सत्तर। देखिएगा क्या बोल रहा है, गति का पहला समीकरण निम्न में से किसके बीच संबंध दर्शाता है? तो गति का पहला समीकरण जो है ये संबंध दर्शाएगा देखिए वेग और समय के बीच में, ये हमारा एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। सेवेंटी वन, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा संतुलनात्मक रूप से ऊष्मा का कुचालक को कुचालक को दर्शाता है? ठीक है, तो ये कौन दर्शाता है? तो देखिए दर्शाएगा पीबी और एचजी। बी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। पीबी मतलब होता है लेड और एचजी मतलब होता है पारा, है ना। तो यही जो है जोड़ा तुलनात्मक रूप से ऊष्मा का कुचालकता को दर्शाता है। बहत्तर देखिएगा क्या बोला जा रहा है, पच्चीस डिग्री सेल्सियस पर सेल्सियस पर विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इनमें सही कथन की अगर हम बात कर ले कौन सा सही है, तो ये हो जाएगा देखिए जब जल समुद्री जल में ध्वनि की चाल एक हज़ार पाँच सौ इकतीस मीटर सेकेंड होती है, ठीक है, तो ए वाला हमारा यहाँ पे केवल करेक्ट होगा। तिहत्तर देखिएगा, रेत और चीनी का मिश्रण डैश का एक उदाहरण है। तो रेत और चीनी का जो मिश्रण है ये देखिए क्या विजातीय मिश्रण का एक उदाहरण है, डी हमारा यहाँ पे सही हो जाता है, ठीक है। सेवेंटी फोर, कार्बन डाइऑक्साइड एक मोल में होते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड के एक मोल की बात कर ले, इसमें होते हैं कार्बन डाइऑक्साइड के six point zero two two into ten to the power twenty three अणु इसमें होते हैं। तो चौहत्तर का हमारा बी यहाँ पे सही हो जाएगा। हमारा आज का आखिरी सवाल है क्वेश्चन नंबर पचहत्तर, विलय और विलायक के समांग मिश्रण क्या कहलाता है? तो विलय और विलायक का जो समांग मिश्रण होता है इसको विलयन हम लोग कहते हैं, राइट। डी हमारा बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये था हमारा सेट नंबर चार। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये सेट पसंद आया होगा। कमेंट करके अपने स्कोर जरूर बताइएगा कि आपने पचहत्तर में सही कितने किए, आपके स्कोर कितना है। वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा फैलाइए और चैनल सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।